ओम श्री वेंकटेश्वराय नमः। आज के वीडियो में पहली बार हम ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि tirumala में बहुत कम Rush है, बहुत ही आसानी से दर्शन हो जा रहा है। तो ये एक गुड न्यूज़ है बहुत सारे भक्त जो अभी जा रहे हैं tirumala के लिए, लेकिन आने वाले दिनों में क्या परिस्थिति रहेगी वो देखने वाली बात होगी। ये कम Rush ऑफ सीजन के कारण है। आने वाले दिनों में फ्राइडे, सैटरडे, संडे में फ्राइडे वरलक्ष्मी व्रतम है जो कि हॉलिडे होता है साउथ में, तो आने वाले वीकेंड यानी Friday, Saturday, Sunday twenty fifth, twenty six और ट्वेंटी सेवेंथ Rush की संभावना हो सकती है। लेकिन कुल मिला के Rush इसलिए कम है क्योंकि अलिपिरी मेट्टू मार्गम में चीते के अटैक के बाद संस्थान ने जो रिस्ट्रिक्शंस रखा है बच्चों को लेकर, यानी 12 साल से कम उम्र के बच्चे अब सिर्फ सुबह 5 बजे से दोपहर 2 बजे तक ही अलाउ किए जाएंगे अलिपिरी और श्रीवारी मेट्टू मार्गम में। इसीलिए बहुत सारे फैमिलीज 2 बजे के बाद नहीं जा पा रहे हैं और इस वजह से दिव्य दर्शन टोकन्स जो कि अलिपिरी मेट्टू मार्गम के लिए अलिपिरी टोल गेट के पास में जो भूदेवी कॉम्प्लेक्स है वहां पे जो दिव्य दर्शन टिकट्स मिल रहे हैं वो टिकट्स बच जा रहे हैं। इसकी वजह से बहुत ही आसानी से भूदेवी कॉम्प्लेक्स में अभी की जो परिस्थिति है टिकट्स मिल रहे हैं और उस टिकट से बहुत ही आसानी से आपको दर्शन भी मिल जा रहे हैं। तो जो लोग बिना ऑनलाइन टिकट के जा रहे हैं, अगर आपको SSD स्टेशन के पास में नहीं मिल रहा है गोविंद राजू सत्रम में और विष्णु निवासम में, तो आप भूदेवी कॉम्प्लेक्स में जरूर ट्राई करके देखें। साथ ही एक और खुशखबरी ये है कि जो बिना टिकट के जा रहे हैं उनके लिए भी कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है। बिना वेटिंग किए किसी भी कंपार्टमेंट में आराम से उनके दर्शन हो जा रहे हैं 3 से 4 घंटे में, जो कि बहुत ही रेयर है। तो इन सब का कारण ऑफ सीजन, साथ ही अलिपिरी और श्रीवारी मेट्टू मार्गम में जो रिस्ट्रिक्शंस रखे गए हैं उसकी वजह से बताया जा रहा है। तो दिव्य दर्शन टिकट हो या SSD टोकन्स हो, सभी को अब एक ही समान माना जा रहा है। अगर आपने दिव्य दर्शन टिकट ले भी लिया है तो भी आप घाट रोड के मार्ग से जा सकते हैं, ये कंपलसरी नहीं है कि आप चल के ही जाएं। इसीलिए आप भूदेवी कॉम्प्लेक्स में टिकट्स ले सकते हैं और आराम से घाट रोड के मार्ग से भगवान के दर्शन के लिए जा सकते हैं। साथ ही जो लोग भगवान के एकदम नजदीक से दर्शन करने वाले जो टिकट्स हैं Arjita Seva Electronic Dip के रजिस्ट्रेशन किए हैं, उनके लिए रिजल्ट्स आ चुका है ऑनलाइन ऑफिशियल पोर्टल में, तो आप चेक कर सकते हैं। अगर आपने रजिस्ट्रेशन कराया है तो आप अपने रजिस्ट्रेशन नंबर को ऑफिशियल वेबसाइट में, जो कि पहला ऑप्शन है क्लिक here के ऑप्शन में अगर आप क्लिक करते हैं तो आप वहां जाकर रिजल्ट देख सकते हैं। अदरवाइज आपके मोबाइल नंबर पे भी रिजल्ट आ जाता है। अगर आप सेलेक्ट होते हैं तो आपको पेमेंट करना पड़ता है उस पर्टिकुलर सेवा के लिए जहां पर आपने सेलेक्ट किया है। अगर आप सेलेक्ट नहीं होते हैं तो आप अदर टिकट्स जो कि ऑनलाइन टिकट्स है उसे भी आप बुक कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। कल ऑनलाइन Virtual Seva tickets को रिलीज किया जा रहा है। ऑनलाइन Virtual Seva में कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पर सेवा आप डायरेक्टली नहीं जाकर देख सकते हैं, आपको एस वी बी सी चैनल में देखना पड़ेगा। इन टिकट्स को वो लोग बुक करते हैं जिन्हें दर्शन के लिए ज्यादा जल्दी नहीं है। सेवा को पहले बुक कर लेते हैं। सेवा को बुक करने के बाद आपको वन ईयर तक कभी भी दर्शन टिकट को बुक करने का ऑप्शन मिलता है। इसीलिए अगर आप सेवा बुक कर लेते हैं तो नेक्स्ट मंथ्स के किसी भी दर्शन टिकट को आप बुक कर सकते हैं अवेलेबिलिटी के हिसाब से। याद रहे, सेवा के नेक्स्ट मंथ्स के ही आप दर्शन टिकट्स को बुक कर सकते हैं। इसके ऊपर भी मैंने पूरी विस्तार से वीडियो बनाई है, एक बार जरूर चेक करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो ये टिकट्स आपको कल यानी ट्वेंटी सेकेंड अगस्त को दोपहर तीन बजे रिलीज किया जाएगा ऑफिशियल वेबसाइट में। ट्वेंटी सेकेंड अगस्त को ही सुबह में दस बजे Arjita Seva tickets को भी रिलीज किया जाएगा, जैसे कि उंजल सेवा, ब्रह्मोत्सवम, कल्याणोत्सवम, सहस्त्र दीपालंकरण सेवा। इन सेवाओं को आप देख सकते हैं, साथ ही भगवान के दर्शन भी कर सकते हैं। बहुत ज्यादा नजदीक से नहीं, लेकिन आपको सेवा के साथ साथ भगवान के दर्शन करने का सौभाग्य मिलता है। तो इन टिकट्स को आप कल सुबह दस बजे ऑफिशियल वेबसाइट में बुक कर सकते हैं। तो ये थे कल के अपडेट्स और रिमाइंडर्स। साथ ही Electronic Dip Registration का लिंक आपको एनेबल कर दिया जाएगा पेमेंट का, अगर आप सेलेक्ट होते हैं ट्वेंटी फर्स्ट यानी आज से लेकर ट्वेंटी थर्ड तक कभी भी आप अगर आप सेलेक्ट होते हैं तो आपको जो भी सेवा चाहिए उन सेवाओं के लिंक, पेमेंट लिंक आपको मिल जाएंगे, वहां पर जाकर आप पे कर सकते हैं। आने वाले दिनों में भी एक एक करके सभी टिकट्स रिलीज हो रहे हैं। ट्वेंटी फोर्थ को सुबह दस बजे थ्री हंड्रेड रुपीज के टिकट्स रिलीज हो रहे हैं। ट्वेंटी फिफ्थ को एकोमोडेशन रिलीज होगा tirupati और tirumala का। बहुत लोग को ये कंफ्यूजन है कि दर्शन टिकट के बाद एकोमोडेशन करे या क्या सीक्वेंस होना चाहिए। हमेशा याद रखें, दर्शन टिकट बुक होने के बाद ही आपको एकोमोडेशन ट्राई करना है। इसके साथ ही आप अपने शहर से जो ट्रेन आ रहा है tirupati या बस आ रहा है उनकी टाइमिंग भी देख लें, ताकि आपको एक आइडिया आए कि आप किस स्लॉट में सिलेक्शन करना है आपको। कल मैं विस्तार से एक वीडियो बनाऊंगी जिससे आपको एक टिप मिल जाए कि कौन से स्लॉट में आपको बुक करना है, कैसे बुक करना है। आशा करती हूँ ये वीडियो भी आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। ओम श्री वेंकटेश्वराय नमः।